और मैं बड़े ही मान सम्मान से सम्मानीय अलका बहन को बुलाना चाहता हूं कि आए अगले दस मिनट वो अपनी बातों से, अपने स्किल से, अपने नॉलेज से क्या वो सोचती है, क्या वो करना चाहती है, कुछ किस तरह से उनका माइंडसेट काम करता है, आपसे अवगत हो जाए। तो ओवर टू you सम्मानीय अलका बहन, आइए, आपका welcome है।
Thank you so much sir जो आपने मुझे बोलने का मौका दिया। Good morning all of you. और आज सर ने बहुत ही अच्छी बातें अपने को बताई है, क्योंकि ये जब आते हैं तो कुछ ना कुछ हमारे लिए नया लेकर के आते हैं। तो सर को मैं धन्यवाद देना चाहूंगी। बहुत ही ग्रेट पर्सनैलिटी है, बहुत ही नॉलेजफुल पर्सन है, जिनको मैं हर टाइम फॉलो करती हूँ, जिनको मैं समझो चौबीस घंटे होते हैं ना, चौबीस में से बीस घंटे मैं इनको फॉलो करती हूँ। और फॉलो करना एक अच्छा चीज है कि कहते हैं ना, एक अच्छा फॉलोवर ही एक अच्छा फॉलोवर ही एक अच्छा सक्सेस मैन बन सकता है, एक अच्छा अचीवर बन सकता है। सबसे पहले हमें अच्छा लिसनर बनना है और अच्छा फॉलोवर बनना है साथियों। तो नाम अलका है, दिल्ली से मैं बिलोंग करती हूँ, सिस्टम को सीख रही हूँ, सीखते सिखाते सिखा भी रही हूँ टीम को, और काफी मजा आ रहा है काम करने में, बहुत अच्छा लग रहा है। सिस्टम ने बहुत कुछ दिया भी है, सभी सपनों को पूरे करने का एक रास्ता दिया है। और साथियों मैं तो आप लोगों को ये कहना चाहूंगी, जितने भी मेरे प्यारे साथी आज इस मीटिंग में आए हैं, 91 पार्टिसिपेट है, बिल्कुल ये वो पार्टिसिपेट है जो कहीं ना कहीं अपने जो है करियर को लेकर के सीरियस और इसीलिए आज इस मीटिंग में आए हैं। तो बिल्कुल सभी साथियों से मैं कहना चाहूंगी, अगर आप यहाँ पे बने हुए हो, सीख रहे हो, तो बिल्कुल आप भी डेफिनेटली कौशल सर की तरह और हमारी तरह आगे बढ़ेंगे और बिल्कुल अपने गोल को अचीव करेंगे। जो ये सिस्टम है साथियों, मैं आपसे कहना चाहूंगी, ये सिस्टम है नॉलेज का सबसे पहले, क्योंकि अगर हम किसी कॉन्सेप्ट में आए, सबसे पहले हमारे पास में फर्स्ट ऑफ ऑल सिस्टम की नॉलेज होनी चाहिए। नॉलेज, प्लान की नॉलेज, प्लान में तो महारत हासिल कर लीजिए अगर आपको आगे बढ़ना है। फर्स्ट पॉइंट है फर्स्ट, क्योंकि लोग जुड़ तो जाते हैं, है ना, कहते हैं ना why people fail in network marketing, क्यों होता है? थोड़ा सा मैं पॉइंट को क्लियर करना चाहूंगी, क्यों लोग नेटवर्क मार्केटिंग में फेल हो जाते हैं। देखो, दूसरे से मतलब प्लान सुन करके ज्वाइन तो हो जाते हैं, लेकिन सबसे पहले कमी क्या करते हैं, ज्वाइन होते ही वो रेफर करना, बताना, जितना भी टूटा फूटा उनको नॉलेज शुरू कर देते हैं। बिल्कुल गलत बात है। सबसे पहले हमें किसी ना किसी चीज का सीखना होता है, ट्रेनिंग लेनी होती है, तभी हम उसे परफेक्टली किसी को बता पाएंगे, ट्रांसफर कर पाएंगे। तो सबसे पहले साथियों अपने को प्लान में महारत हासिल करनी है, प्लान के महारथी बन जाइए। एक एक पॉइंट, कोई आपसे नींद में भी पूछे ना कि इस ये इस सवाल का जवाब, तो आप वो नींद में भी जवाब दे सके। सबसे पहला काम मैंने ये किया, देखो जो मैं करती हूँ ना, मैं वही आपको बताती हूँ प्रैक्टिकल फॉर्मूले, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि अगर मेरे फॉर्मूले, मेरे पास फॉर्मूले हैं, आइडिया है जिन पे मैं वर्क करती हूँ, नोट कर लीजिए उन फॉर्मूलों पे अगर आप भी वर्क कर लोगे तो कहीं ना कहीं साथियों आप भी सक्सेसफुल रहोगे और इस सिस्टम से एक अच्छा पैसा भी कमाओगे, मान सम्मान नेम फेम तो मिलेगा ही, क्योंकि वो बाय डिफॉल्ट है। अगर आप आगे बढ़ते हो, कुछ अच्छा करते हो, तो बिल्कुल आपको नेम फेम पैसा सब कुछ मिलता है। तो सबसे पहले हमें प्लान को नॉलेज लेनी है। Then क्या होता है, लोग प्लान की नॉलेज भी ले लेते हैं, चलो नॉलेज भी ले लिया, फिर एक्शन नहीं लेते। मतलब नॉलेज तो हमें बहुत है, हम बैठे हैं, प्लान का हमें एक एक पॉइंट पता है, सब कुछ हम जानते हैं, लेकिन अगर वो किसी को आप ट्रांसफर नहीं करोगे, एक्शन नहीं लोगे, किसी को बताओगे नहीं, तो लोगों को कैसे पता चलेगा कि आपके पास क्या खजाना है। मान लो आपके घर में बहुत सारे मतलब डायमंड रखे हैं, आपके घर में डायमंड्स है आपके पास में, लेकिन लोगों को सपने नहीं आ रहे, उनको कैसे पता चलेगा कि आपके पास बहुत कीमती चीज है, आपको यूनिक अच्छी चीज लेके बैठे हो जो दुनिया से डिफरेंट है, आप दुनिया से अलग हो। आप उन्हें बताओगे, दिखाओगे, तब उन्हें पता चलेगा। तो सबसे पहले प्लान की नॉलेज लेनी है। लोग नॉलेज नहीं लेते इसलिए नेटवर्क मार्केटिंग में फेल होते हैं। Then कुछ लोग नॉलेज ले लेते हैं, नॉलेज से भरे हुए हैं, वो ट्रांसफर नहीं करते हैं लोगों को, ज्यादा लोगों तक उसको नहीं बताते। देखो प्लान तो देना है, हर नेटवर्क मार्केटिंग कॉन्सेप्ट में यह कहा जाता है कि show the plan, show the plan. आपने प्लान को सीखा, ट्रेनिंग लीजिए, डेली आइए, शो द प्लान, पागलों की तरह प्लान दिखाइए, हर किसी को दिखाइए, क्योंकि आपके पास बहुत अच्छी चीज है। मुझे विनोरा का कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा पसंद आया, बहुत सारी चीजों को मैंने एनालिसिस किया, प्लान को एनालिसिस किया, आज भी करती हूँ, मैं नॉलेज लेती रहती हूँ, क्योंकि मेरे पास हर तरह का बंदा आता है। हर नेटवर्क मार्केटिंग मतलब आज के जमाने में लोग नेटवर्क मार्केटिंग को कर रहे हैं, समझ रहे हैं पावर को, तो किसी ना किसी प्लान से जुड़े हुए हैं। तो मैं हर किसी से बात करती हूँ, उनके प्लान का एनालिसिस करती हूँ, उनसे पूछती हूँ उनके प्लान के यूनिक पॉइंट, प्लस पॉइंट कि क्या आपके प्लान में क्या चीज है, फिर मैं उनको अपने प्लान से कंपैरिजन करके बताती हूँ। इसलिए मुझे अपना प्लान बेस्ट लगता है विनोरा का, क्योंकि हर प्लान में मैंने कुछ ना कुछ कमी देखी है, और जो मेरी नॉलेज बढ़ती जा रही है लोगों से कम्युनिकेशन के कारण है। आपको लोगों से कम्युनिकेशन बनाना है, कनेक्टिविटी बनानी है, और यहाँ पे आपको लोगों के लिए काम करना है, लोगों के समाधान पे काम करना है। समाधान, आपको यहाँ पे अपने लिए काम नहीं करना, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे करना है लोगों के समाधान पे काम। मेरे अंदर जो भावना है ना, वो भावना है समाधान की, कि लोग परेशान हैं, लोगों को समाधान नहीं मिल रहा है और अच्छे प्लान को ढूंढते फिर रहे हैं, लेकिन उन्हें एक अच्छा प्लान नहीं मिल रहा है। ज्वाइन हो जाते तो अच्छा अपलाइन नहीं मिल रहा है, कोई रास्ता नहीं मिल रहा, लोग खोज तो रहे हैं। तो कनेक्टिविटी लोगों के साथ में बनानी है, समर्पण की भावना रखनी है, समर्पित कर दो एक सिस्टम को हंड्रेड परसेंट, खुद को झोंक दो उसमें, समर्पण की भावना बनानी कि भाई मैंने अभी ये प्लान ज्वाइन कर लिया, अब मुझे इसमें अपना हंड्रेड परसेंट देना है, क्योंकि मुझे यहीं से रिजल्ट निकालना है। क्यों? कौशल सर को मिल रहा है रिजल्ट, एक साल में बाईस तेईस लाख रुपए कमाए, कार अचीव करी, बहुत सारे एसेट्स घर में बना लिए हैं। अलका को मिल रहा है, और भी हमारे सम्मानित साथी है, बहुत सारे हमारे ग्रेट लीडर्स हैं।
तो सबको मिल रहा है कहीं ना कहीं, क्योंकि वो लगातार प्रयासरत है। पहले नॉलेज ली सिस्टम की, फिर एक्शन किया, देन उसको प्रोस्पेक्ट किया। कहते हैं ना, knowledge plus action is equal to success. तो सक्सेस आसानी से नहीं मिलती है साथियों, लगातार प्रयास से मिलती है। मैं प्रयास कर रही हूँ पिछले आठ नौ दस महीने से, लगातार प्रयास कर रही हूँ। जैसे कौशल, सम्मानित कौशल सर ने आज जानकारी दी, मैं बहुत केयरफुली सुनती हूँ, सुनती हूँ और इम्प्लीमेंट भी करती हूँ। मैं भगती नहीं हूँ मीटिंग में, जुड़ गई तो जुड़ गई, मेरा सारा काम पीछे रह जाए, सब कुछ इधर का उधर हो जाए, लेकिन मीटिंग ज्वाइन कर ली तो उससे हटना नहीं है, प्रॉपर मीटिंग को ज्वाइन करना है। और आपने देखा होगा जब मेरे को पास समय नहीं होता तो मैं मीटिंग ज्वाइन ही नहीं करती, क्योंकि एक तरह से अपमान होता है वो मीटिंग का, है ना, ट्रेनिंग का और अपने गुरुजनों का जो भी हमें सिखाते हैं ट्रेनर, उनका अपमान होता है। आपके पास समय है तो आप समय से जुड़िए और लास्ट तक रहिए। ये होती है कनेक्टिविटी। ये मैं फील करके आपको बोल पा रही हूँ, शायद आप लोगों के लिए साधारण वर्ड होंगे, लेकिन आप इनमें इनकी गहराई को समझोगे और इसको फॉलो करोगे ना, तो वाकई में आप यहाँ पे पैसा भी कमाओगे, टीम भी कमाओगे और आपका नेटवर्क भी बनेगा साथियों। तो प्लान, अगर आप मीटिंग में ज्वाइन हो गए हो तो लास्ट तक बने रहे, जब तक कि वो एंड ना आ जाए। जब one two three four okay लिख के आता है मीटिंग का एंडिंग, उस पर आप खुद क्लिक करो, आपके फिंगर से आप खुद क्लिक करो। आपको ये भी बनना पड़ेगा, नहीं तो आप नेटवर्क मार्केटिंग में फेल हो जाओगे। मैं आपको कुछ रीजंस बता रही हूँ। मीटिंग ज्वाइन करना है, पूरा ज्वाइन करना है, जब तक एंड ना हो जाए, छोड़ के नहीं जाना है, चाहे सारे काम छूटे, वरना ज्वाइन ही मत करो, क्योंकि अधूरा ज्ञान हानिकारक होता है। कोई डॉक्टर बन रहा है, उसने अधूरी नॉलेज लेकर किसी का ऑपरेशन करने चला गया तो वो जो पेशेंट है ना वो मर जाएगा, है ना। आप इस चीज को समझ सकते हो। तो कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी बनानी है, समाधान पे वर्क करना है। आज मैं लोगों के समाधान पे ही वर्क कर रही हूँ। मैं सबसे पहले प्रोस्पेक्टिंग करती हूँ, अपने प्लान की जानकारी देती हूँ, मतलब सोशल मीडिया के जरिए आपको भी करना है, क्योंकि प्रोस्पेक्ट आप तक तभी आएगा जब आप उसे जानकारी दोगे, चाहे सोशल मीडिया के थ्रू दो, चाहे आप ऑफलाइन दो। देखो सब अपने अपने फील्ड के मास्टर है, किसी को फील्ड में ऑफलाइन काम करने में कंफर्ट जोन लगता है क्योंकि वो लोग फील्ड में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, लेकिन कुछ लोगों को, मेरे जैसे लोगों को डिजिटल का है एक सहारा जिसके द्वारा मैं काम कर सकती हूँ, क्योंकि मैं बाहर फील्ड में नहीं जा सकती। तो समाधान पे वर्क करना है कैसे? देखो मेरे पास कॉल आता है, मैंने अभी आपको एक चीज बताऊं, दो दिन मैं बाहर थी, खाटू श्याम जी के दर्शन हम लोग करने गए थे, कौशल सर भी थे और हम अपनी कार से गए थे। तो दो दिन मैं बाहर रही, तो मैंने टीम के साथ में कनेक्टिविटी बनाकर रखी, और कौशल सर इस चीज के गवाह है, दो डायरेक्ट में ज्वाइनिंग भी लगाई, डायरेक्ट में बात करते करते मजे मजे में, क्योंकि मुझे आसान लगता है ये सब सिस्टम, मुझे आसान लगता है लोगों को बताना, प्लान करना मुझे अच्छा लगता है, मुझे मजा आता है। क्यों लगता है? क्योंकि मैंने सारी चीजों को पॉइंट आउट करके अपने दिमाग में उनकी पावर को, उसकी बेनिफिट्स को अपने माइंड में रखा हुआ है, जो मैं हर लोगों को बताना चाहती हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ मुझे बेनिफिट मिल रहा है तो लोगों को भी मिलना चाहिए। तो डायरेक्ट में दो ज्वाइनिंग लगाई है मैंने, बात करते करते गाड़ी में बैठे बैठे, जबकि दो दिन कंटिन्यूसली हम गाड़ी में ही चले हैं। मॉर्निंग में सुबह बैठे थे, जाते टाइम रात के साढ़े दस बजे पहुंचे।
फिर रात ज्यादा हो गई, मंदिर के द्वार बंद हो गए, तो सुबह मॉर्निंग में अर्ली मॉर्निंग उठ करके मतलब होटल लेना पड़ा हमें वहां पे स्टे करने के लिए, खाटू श्याम जी के दर्शन किए हमने। और फिर मॉर्निंग में अर्ली मॉर्निंग उठ करके हम फ्रेश होके नहा धो के दर्शन करने चले गए खाटू श्याम जी के। दर्शन करके वहां से निकले, रात को आते आते मुझे यहाँ पर घर पर छह सात आठ बज गए। तो साथ ही दो दिन कंटिन्यूसली चले, लेकिन मैं अपनी टीम से कनेक्टिविटी मैंने बना के रखी। कनेक्टिविटी के कारण मुझे इनकम आना बंद नहीं हुआ, मेरे को नई ज्वाइनिंग भी मिली, मैंने नई दो ज्वाइनिंग लगाई डायरेक्ट में, आप समझ सकते हो, चलते चलते भी, सफर में भी। तो ये मेरे लिए क्यों आसान है साथियों, मुझे क्यों अच्छा लगता है, अपने काम से प्यार करो, समर्पण की भावना रखो, समर्पित कर दो एक सिस्टम को, एक उस, एक प्लान को जो आपको समझ में आ गया। जानकारी सबकी लो, देखो जानकारी सबकी लेनी है, ये नहीं है जानकारी लेने का मतलब कि आप उसमें काम करना चाहते हो। मान लो आज मैं भी कंपनियों की जानकारी लेती हूँ, अदर प्लान की, अदर लोगों से, पर उसका मतलब ये नहीं है कि मैं उस कंपनी में ज्वाइन होने के लिए ले रही हूँ, नॉलेज के लिए ले रही हूँ, क्योंकि मुझे डिफरेंसेस बताने पड़ते हैं, हर तरह की कंपनी का बंदा मेरे पास में आता है। तो नेटवर्क मार्केटिंग में फेल होने के कुछ कारण मैं आपको बता रही साथियों, जो मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है। इतना ज्यादा नॉलेज तो नहीं मैं आपको बोलूंगी कि मुझे है, पर मैं सीखती हूँ अपने एक सम्मानित कौशल किशोर सर से, अपने अपलाइन भी है और मैं इनको फॉलो करती हूँ, सम्मानित रोहित शर्मा सर से, सम्मानित कुमार हेमचंद्रा सर से, और सबसे सीखती हूँ, क्योंकि इन सब सबके पास में नॉलेज है। तो नॉलेज को भर के रखो अपने अंदर, अपने माइंड के अंदर। एक तो साथियों जानकारी आपको लेनी है, कनेक्टिविटी बनानी है और कॉन्फिडेंस के साथ में प्लान को देना है, बहुत प्यार से। आपको उतावला नहीं होना है, कोई प्रोस्पेक्ट आपके पास आ गया, उतावला नहीं होना कि भाई इसकी ज्वाइनिंग मेरे साथ लग जाए और बस मुझे डेढ़ सौ दो सौ रुपए आ जाए ना। इनकम के लिए नहीं काम करना आपको, ऐसा भाव मत रखना, वरना ज्वाइनिंग भी नहीं आएगी। आज मैं सिर्फ समाधान देती हूँ, सर आइए, आपको उधर आपको सर्विस में प्रॉब्लम हो रही है किसी सिस्टम में, मेरे पास में बहुत अच्छी सर्विस है मेरे ऐप में, आप यहाँ से यूज करिए और फ्री है, ज्वाइनिंग नहीं है, ज्वाइनिंग का कोई पैसा नहीं है, फ्री में आप सर्विस यूज कर सकते हो। आप आइए, मैं आपको लिंक भेज रही हूँ, आप इस पे लिंक पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कीजिए और free of cost service use कीजिए। सर यहाँ पे कोई पैसा नहीं लगता। देखो मैं ऐसे बात करती हूँ, पैसा तो अपने आप आता है। सर यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं लगता, आप तो सर्विस यूज कीजिए और मुझे अच्छा लगेगा मैं आपको एक समाधान दे पा रही हूँ। आप अभी एड मनी करके देखिए, अभी रजिस्ट्रेशन कीजिए, लिंक भेज दिया। गाड़ी में मैंने जो प्रैक्टिकल किया वो मैं आपको बता रही हूँ। तो सामने वाले ने तुरंत रजिस्ट्रेशन किया मेरी बातों पे विश्वास करके, क्योंकि मैंने पैसे की कोई बात ही नहीं करी। मैंने कहा सर फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक पैसा नहीं लगेगा, आइए एड मनी करके देखिए, रिचार्ज करके देखिए, विड्रॉल लगा के देखिए, ज्वाइनिंग लगा करके नीचे आईडी मत ग्रीन करो, मतलब पैसा मत लगाओ। मैंने छह सौ निन्यानवे का उनको बोला ही नहीं, तो बंदे ने ज्वाइनिंग कर ली। हिमाचल से है सर, हिमाचल प्रदेश से, और काफी टाइम से मुझे फॉलो कर रहे थे, सिस्टम में मेरे साथ भी थे और अभी भी सिस्टम में मेरे साथ ही आ गए हैं, क्योंकि मैंने एक वैल्यू, एक इमेज बनाई है ईमानदारी की, लोगों के प्रति समर्पण भावना की, उनको समाधान देने की। उन्होंने एक शब्द नहीं पूछा, उन्होंने आईडी बनाया, आईडी बना करके उन्होंने खुद से एड मनी किया, क्योंकि पिछले सिस्टम में एड मनी को लेके कोई इश्यू आ रहा था। तो मैंने बोला सर यहाँ एक क्लिक पे काम होता है, एक क्लिक करोगे एक सेकंड में एड मनी हो जाएगा, कोई भी लंबा चौड़ा प्रोसेस नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो सर ने खुद बाई प्रैक्टिकल एड मनी करा और उन्होंने सर्विस यूज किया। अब वो हो गए सेटिस्फाई, पैसे की तो मैंने कोई बात ही नहीं करी है। फिर उन्होंने बोला मैडम सिस्टम तो अच्छा है, तुरंत एड मनी हो गया, पिछले सिस्टम में मैं परेशान था, एड मनी नहीं हो रहा था और सिस्टम बदलता रहता था। तो उनको सेटिस्फेक्शन मिला, तो मैंने उनको सेटिस्फाई किया। एक सेटिस्फाई कस्टमर, एक लॉयल कस्टमर ही आपको अमीर बना सकता है। तो एज अ कस्टमर मैं उनको लेकर के आई। फिर उनके दिमाग में बात आई, कॉन्सेप्ट अच्छा है, मैं दूसरों को बताऊंगा। कुछ सवाल किए उन्होंने मुझसे कि मैडम दूसरों की ज्वाइनिंग लगा सकते हैं कि? मैंने कि बिल्कुल लगा सकते हैं। मैम पैसा आएगा क्या? मैंने कि आएगा। बोले आईडी ग्रीन करूं नहीं करूं? मैंने मत करो, पैसा आएगा। तो उनको मेरी बातों पर ट्रस्ट हुआ। तो उन्होंने कहा कि पैसा कैसे आएगा? मैंने कि सर पैसा तो आएगा, लेकिन आप विड्रॉल नहीं लगा पाओगे। टीम आप बना सकते हो, टीम से पैसा आएगा, आपका पैसा कहीं नहीं जाना, लेकिन आप विड्रॉल नहीं लगा पाओगे। सर एक प्रॉब्लम होगा अगर आप अपना यहाँ पे आईडी को हमारे साथ में बिजनेस एसोसिएट नहीं बनोगे। मैंने बोला आईडी ग्रीन करना नहीं बोला, सर हमारे साथ में बिजनेस एसोसिएट नहीं बनोगे जब तक आप कंपनी के साथ में, तो आप विड्रॉल नहीं लगा पाओगे सर, आपका बैंक का ऑप्शन नहीं आएगा। बोले अच्छा ठीक है। बस मैंने इतना कह के फोन काट दिया, सर आप तो सर्विस यूज करो और कोई भी दिक्कत है मैं आपके साथ हूँ, मैं 24 घंटे आपके साथ हूँ, कॉल लगाना, मुझ पे विश्वास रखिए, आपको कोई दिक्कत मैं आने नहीं दूंगी सिस्टम में। तो उन्होंने आईडी बनाया और खुद ब खुद ग्रीन कर ली। व्हाट्सएप पे मुझसे पूछा बताइए मुझे एसोसिएट बनना है क्योंकि मुझे टीम भी बनानी है। मैंने बोला सर बन जाइए, एसोसिएट बनना है तो ई बुक परचेज कर लीजिए, क्योंकि कुछ ना कुछ पाँच सौ बीवी का हमें करना होता है, चाहे आप कोई प्रोडक्ट कर लो चाहे ई बुक कर लो। मैंने उनको प्रोसेस व्हाट्सएप के जरिए ही बता दिया और गाड़ी में बैठे बैठे दो चार पांच मिनट में उन्होंने खुद से आईडी ग्रीन भी कर ली, एसोसिएट खुद ही बन गए। मैंने क्या एफर्ट्स लगाया, मैंने उनको सिर्फ समाधान दिया था, मैंने अपना लालच देखा ही नहीं था। और मैं सच बताऊं दिल से मैं उनसे पैसा भी नहीं कमाना चाह रही थी, क्योंकि पिछले सिस्टम में कहीं ना कहीं वो मेरे विश्वास पे मेरे साथ जुड़े थे और उनको परेशानी आ रही थी, तो मैं उनको बोल नहीं पा रही थी कि सर आप मेरे साथ यहाँ काम करो या आप यहाँ से कुछ करो या पैसा लगाओ। मैंने बोला सर आप तो अपने हैं, चिंता मत करो पैसों वैसों की, आप तो काम कर लो, सर्विस यूज करो, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा नहीं लगेगा। खुद ही कर लिया उन्होंने। तो यहाँ पे आईडी अपने आप ग्रीन होती है। आपका कम्युनिकेशन स्किल होना चाहिए, आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, समर्पण की सिस्टम के प्रति भावना होनी चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए। दूसरी बात, सामने वाले का बेनिफिट आपको दिखाना है, खुद का बेनिफिट तो कभी भी मत देखो, सामने वाले का बेनिफिट आप उसको दिखा दो कि आपका ही बेनिफिट है, आपका ही लॉस है। बस सामने वाले को बेनिफिट दिखाओ, और बेनिफिट हर किसी को प्यारा लगता है। साथियों बताने को बहुत सारी चीजें होती है, लेकिन टाइम की कमी है। कौशल सर ने ऑलरेडी हमें बहुत सारी चीजें, फॉर्मूले, पॉइंट्स बताए जो कि बहुत वैल्यूबल है। अगर आप उन पे इम्प्लीमेंट कर लोगे तो बिल्कुल कहीं ना कहीं कौशल सर के बराबर खड़े होंगे। और आज मेरी भी सफलता का वही राज है। मैं धन्यवाद करती इतने ग्रेट अपना अपना अपलाइन का कि उन्होंने मतलब वो मुझे मिले और उनके संपर्क में मैं रह करके, भले वो मुझे कुछ सिखाया ना सिखाया, लेकिन संपर्क मतलब संगत, सफल लोगों की संगत में आप बैठोगे ना तो ऑटोमेटिकली सफलता आपके पास आती रहती है, वो संगत का असर है। तो बहुत सारी चीजें मैं ऑब्जर्व करती हूँ, सीखती हूँ, कभी भी उनसे ज्ञानी खुद को नहीं समझती, भले ही मुझे कितना ही नॉलेज स्किल ज्ञान है ना, भाई हमेशा बच्चे बने रहो, एक अच्छा स्टूडेंट, स्टूडेंट बन के सीखो, हमेशा एक स्टूडेंट बने रहो, कभी भी गुरु बनने की कोशिश मत करो, क्योंकि गुरु बनोगे तो फेल हो जाओगे, <laughs> नेटवर्क मार्केटिंग में फेल हो जाओगे, राइट। और अगर आप चेले बनोगे, मतलब गुड, अच्छे स्टूडेंट बनोगे, स्टूडेंट बनो, सफल होना है तो मैं तो स्टूडेंट हूँ, स्टूडेंट बनी रहूंगी और स्टूडेंट बन के ही रहना है, मुझे गुरु नहीं बनना। लेकिन जो मैं स्टूडेंट बन के सीख रही हूँ, मैं अपने सम्मानित जितने भी साथी है मेरे साथ में, उन सबको मैं सिखा रही हूँ। कुछ इनकम का मैं और ज्वाइनिंग का सब दिखाने वाली थी, लेकिन टाइम मेरे ख्याल से, अ, इजाजत नहीं देता। देखो मेरे पास में फॉर्मूले है साथियों, मैं नेक्स्ट सेशन में बताऊंगी मेरे पास में क्या फॉर्मूले है। एक हजार रुपए पर डे की इनकम पे आपको पहुंचने का क्या क्या फॉर्मूले है, रिजल्ट ओरिएंटेड बताऊंगी। अगर आप पर डे एक हजार रुपए, कम से कम एक हजार रुपए सिस्टम से लेना चाहते हो कि एक हजार की इनकम पे आप यहाँ पे पहुंचना चाहते हो। और वाकई में मेरा दिल खुश हो गया कि 91 पार्टिसिपेट थे और 91 ही है। और मुझे बहुत अच्छा लगा कि मेरी बातों को लोग यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहे हैं, सीख रहे हैं और सीरियसली ले रहे हैं। और मुझे पता है कि आज इस मीटिंग के बाद में वो इम्प्लीमेंट भी करना चालू करेंगे, क्योंकि मेरी बातें जो सुन के इम्प्लीमेंट करता है उनको भी रिजल्ट मिलता है, ये भी एक गारंटी वाली बात है। तो साथियों नेक्स्ट सेशन में मैं आपको बताऊंगी कि हजार रुपए पर डे की इनकम पे कैसे पहुंचे, क्योंकि मैं पहुंची हूँ, मैं पहुंच गई हूँ एक हजार रुपए पर डे की इनकम इस सिस्टम से, वो भी इजीली ऑटोमोशन में, है ना। तो एक हजार पर डे आएंगे तो तीस हजार रुपए पर मंथ तो यही हो गया, तीस हजार प्लस का। और, और भी ये तो मैं आपको थोड़ा बता रही हूँ, तो पचास हजार रुपए सिस्टम से आसान हो गया है अब कमाना, कोई बड़ी बात नहीं है। वो फॉर्मूले भी मैं आपको बताऊंगी साथियों, कभी नेक्स्ट सेक्शन में, अ, सेशन में हम बताएंगे, क्योंकि मैं जो करती हूँ मैं वही बताती हूँ, क्योंकि मैं दिल से चाहती हूँ कि जो जिस मुकाम पे मैं हूँ, जो मुझे मिल रहा है सिस्टम से, वो मेरे साथ में ज्वाइन हुए या मेरे साथ में जो आज इस मीटिंग में बैठे हैं, जो मुझे फॉलो करते हैं, सुनते हैं, वो हर एक व्यक्ति को मिले। सच में मेरे दिल से यही भावना है साथियों। तो इस भावना से मैं काम करती हूँ और ये मैं करके रहूंगी, क्योंकि ये मैं अपनी टीम में डेवलप कर रही हूँ। छोटी छोटी मीटिंग लो टीम्स की। आज मैं नहीं कहती टीम को कि मीटिंग बिठाओ, एक प्लस पॉइंट और बताती हूँ, आज मेरी टीम मुझे खुद कहती है मैडम हमें आपका समय चाहिए मीटिंग के लिए, मैं जूम पे पंद्रह बीस लोग जो मेरी टीम है आप आइए उन्हें बताइए, तो मेरा टाइम लेते हैं लोग, टाइम लेके मेरी मीटिंग कराने लग गई है मेरी टीम कि मैडम हमें जरूरत है, हमारे लोग आपकी डिमांड कर रहे हैं। डिमांडेबल बनो। डिमांडेबल कैसे बनोगे? जब आप स्किल होगी आपके अंदर, नॉलेज होगी, जब आपके पास रिजल्ट होंगे, लोग आपकी डिमांड करेंगे। मेरे पास समय नहीं है लेकिन मैं उनको मना नहीं कर पाती क्योंकि टीम है, मैं चाहती हूँ हर विनोरा परिवार का हर एक सदस्य आगे बढ़े।
और उनकी मैं मतलब कि उनको अब ट्रेनिंग मतलब मीटिंग देना भी पर्सनल मैंने शुरू कर दिया है उनकी डिमांड पे। वो खुद पोस्टर बनाते, प्रमोशन करते हैं, मैडम हमें समय चाहिए, आप आइए। तो कैसे मना करें, क्योंकि हमें हर एक विनोरा परिवार के हर एक सदस्य को सक्षम बनाना है। तो खुद टीम का टाइम मतलब टीम मुझसे अब टाइम लेने लग गई, मीटिंग करने लगी। छोटी छोटी मीटिंग्स कीजिए अपनी टीम के हर एक मेंबर और उनकी टीम के साथ में, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। तो साथियों इन्हीं शब्दों के साथ में मैं अपनी वाणी को विराम देना चाहूंगी क्योंकि टाइम हो गया है ओवर। और हम तो सिखाते रहेंगे, सीखते रहेंगे, मिलकर के बड़ा कारवां करना है। और सभी साथियों का धन्यवाद जिन्होंने भी सुना, बहुत कुछ लेकर के इस सिस्टम से, इस मीटिंग से जाएंगे अभी वो। और बिल्कुल मुझे आशा है कि आप लोग भी सफलता की तरफ एक और नया कदम बढ़ाएंगे। तो thank you so much sir जो आपने मुझे बोलने की जानकारी दी, और सभी साथियों का धन्यवाद कि नब्बे नाइन्टी वन परसेंट सपोर्टर ने मेरी बातों को सुनी है। Thank you sir, over to you.
वाह वाह अलका बहन वाह, गजब, मजा आ गया, एक नंबर सेशन आपका। और रियल में मैं बताऊं, मुझे प्राउड फील हो रहा है कि एक अपनी टीम की एक ऐसी लीडर जो घर से बाहर कदम भी नहीं रखती है, उनको घर से बाहर जा जा के जो नॉलेज इकट्ठा करते हैं उनसे ज्यादा नॉलेज है, यानी हम जैसे लीडरों से भी ज्यादा नॉलेज है। तो मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और प्राउड फील करता हूं कि ऐसी लोग तो हमारी असली पूंजी है दोस्त। वे लोग नहीं है जो आपका कहना ही नहीं मानते, आपको अपलाइन ही नहीं मानते, आपकी सुनते भी नहीं है, आपका रिगार्ड नहीं करते हैं और आपसे अपने आप को ऊंचा समझते हैं। दोस्त अलका बहन ने एक बात बोली, मैं भी उनकी बात को नोट कर रहा था। बहुत बहुत धन्यवाद अलका बहन, आपने मुझे भी कुछ पॉइंट लिखने के लिए मजबूर किया। देखो मैं डायरी, डायरी पे पेन लेके बैठता हूँ और मैंने पॉइंट लिखे हैं उनके। तो अलका बहन जी का सफलता का फॉर्मूला किस किस को समझ में आया? जिसको आया वो करे, नहीं तो मैं बताऊंगा उनकी सफलता का फॉर्मूला क्या है, उनका निचोड़ क्या है, वो क्यों घर पे रह के इतना बड़ा काम कर पा रही है। वेरी गुड, अगर नहीं आया तो डजेंट मैटर, मैं हूं ना, मैं हूं, मैंने पॉइंट नोट आउट किए हैं और मैं उनको जानता हूं उनमें क्या खूबियां है, किस तरह से उनका माइंडसेट है, क्या वो काम करती है। सबसे कितने लोगों को रियलिस्टिक बात लगे जिसमें कोई बनावटीपन नहीं है, खुद का तजुर्बा है, एक्शन है, ठीक है, नॉलेज है, स्किल है, कोई हवा हवाई बातें नहीं है, सब कुछ जमीन से जुड़ी हुई बातें है, रियलिटी है। मिनट में बताना चाहता हूं सम्मान्य अलका बहन ने इस कामयाबी का राज क्या है। सबसे पहला राज है उनका कि वो समाधान पे बात करती है, वो समस्याओं का बखान नहीं करती, समस्याओं का रोना नहीं रोती, वो लोगों को समाधान देती है। लोग यही तो चाहते हैं, पजल है, उलझे हुए हैं, समझ में नहीं आ रहा क्या करे, तीस साल हो गए, चालीस साल हो गए बुढ़ापा आने को, लेकिन समझ में नहीं आ रहा अमीर कैसे बना जाए, कैसे किया जाए विनोरा बिजनेस, कैसे बना जाए गोल्ड, कैसे बना जाए नेशनल प्रमोटर। समाधान देती है। उन्होंने बताया मैं कुछ देती, मैं कुछ देने के लिए फोन करती हूँ, लाभ के लिए फोन करती हूँ सामने वाले के, इसलिए नहीं फोन करती, इसलिए नहीं बात करती कि मेरे को पैसा आ जाए।
मेरे को एक सौ पिछहत्तर रुपए, ढाई सौ रुपए आ जाए, अपना फायदा ही नहीं दिमाग में, लेकिन फिर भी परमात्मा ने दो ज्वाइनिंग चलते चलते करा दी और मैंने भी एक रीपरचेज चलते चलते डायरेक्ट वाले से करा दी, विंजोवा का ऑर्थो केयर बेच के। यानी दोनों बहन भाई काम कर रहे थे, मजा ले रहे थे, सफर का, ड्राइव कर रहे थे और अपना काम भी कर रहे थे, ठीक है, समाधान भी दे रहे थे। समर्पण, सफलता बहन का दूसरा सबसे बड़ा राज है समर्पण। जो भी वो करती है समर्पित भाव से करती है। विश्वास और नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस है उत्साह का, उत्साह और जोश जरूरी है। कोई भी बात बोलो उत्साह और जोश से बोलो, आपकी बातों में आपके चेहरे पे बारह बजने नहीं चाहिए बॉस, ठंडापन नहीं होना चाहिए, आपके चेहरे पे उत्साह दिखना चाहिए, आपके दिमाग की नस खड़ी होनी चाहिए, पता चलता है बंदा दिल से बोल रहा है, फीलिंग है, ठीक है। और आवश्यकता आविष्कार की जर्नी है, क्योंकि ये बाहर नहीं जा सकती, घर घर जाके प्लान नहीं दिखा सकती। इसने, अलका बहन ने अपना रास्ता खुद ही चुन लिया है और एक घर पे रह के भी इस बिजनेस का गोल्ड और नेशनल प्रमोटर बना जा सकता है, ये प्रूव किया है। तो जब ऐसे लोग आपके सामने मार्गदर्शन के रूप में खड़े होते हैं तो डरने की क्या बात है। आपके पास, विनोरे के पास इतने बड़े बड़े एग्जाम्पल है, रियल एग्जाम्पल है, ठीक है, जिसका जिसका आप सामने दर्शन कर पाते, देख पाते हैं कि ये बंदा घर पे रह के भी कामयाब है। जरूरी नहीं है कि फील्ड के बादशाह बनो आप, आप अलका बहन को फॉलो कर लो, घर रह के आप डायमंड बन जाओ। आपसे मेरे बाद अगर सबसे ज्यादा पैसा कमाने वाली शख्स है तो अलका बहन है इस बिजनेस में, है ना दोस्त। अब दूसरी भी, नेटवर्क मार्केटिंग में दो तरह के लोग मिलेंगे जो आपसे एक तो पैसा लगवाने पे बात करेंगे, लगा लाख रुपए, लगा दो लाख रुपए, डबल होगा चौबल होगा, दूर भग जाना दोस्त उनसे, क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग बिना पूंजी अमीर कैसे बना जाए इस बात का हल है। बिना पैसे लगाए अमीर कैसे बना जाए वो बात का हल है, पैसे लगा के अमीर बनने वाला सिस्टम नहीं है। इसलिए अपना माइंडसेट उन चीजों से दूर कर लीजिए। रियल एमएलएम की परिभाषा है बिना पूंजी का व्यापार। गरीब आदमियों को अमीर बनाने का सबसे बड़ा साधन है नेटवर्क मार्केटिंग। शुक्र करो उस आदमी ने जिसने नेटवर्क मार्केटिंग का फॉर्मूला बनाया, वरना हम जैसे लोगों के पास कहाँ कार आती भाई, कहाँ पासपोर्ट आते, कहाँ हम गरीबी से उभर पाते। तो इसलिए भैया धन्यवाद दो कि सबसे आसान फॉर्मूला अमीर बनने का, इसको सीरियस। और मैं तो यही कहता हूं, मैंने कहा आपको कि आप दो तीन साल काम करना चाहते हैं साठ साल, तो मैं एक ही आपको बात कहना चाहूंगा कि पूछना कभी खुद से, पूछना कभी खुद से कि जब एक दिन मरना ही है तो क्यों ना ढंग से कुछ दिन जी लिया जाए, क्यों ना ढंग से कुछ दिन जी लिया जाए, क्योंकि मरना है। तो इसलिए जब पूरी जिंदगी काम ही करना है तो क्यों ना दो तीन साल ढंग से करके पूरी जिंदगी के लिए रिटायरमेंट लेके एंजॉय कर लिया जाए। इसलिए हौसलों के तर्कस में कोशिशों का वो तीर जिंदा रख मेरे दोस्त, हौसलों के तर्कस में कोशिशों का वो तीर जिंदा रख, हार जाए चाहे जिंदगी में सब कुछ, हार जाए चाहे जिंदगी में सब कुछ, मगर फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रख, उम्मीद जिंदा रख। तो थैंक यू वेरी मच, आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा, बहुत मजा आया, और मिलते रहेंगे शाम के सेशन को, फिर हम अटेंड करेंगे आपके साथ में।